हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से एक न्यू वीडियो। <clears throat> आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वही हमारी जो डेफिनेशंस का सीरीज़ चल रहा था उसका पार्ट फोर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरी आने वाली नई वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर कर लीजिए जल्दी से सब्सक्राइब, क्योंकि अब मैं लेकर आऊँगी आपके लिए वन लाइन नोट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे आप लोग के लिए डीएसएसबी एग्ज़ाम के लिए या आप ugcnet की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए। तो फ्रेंड्स, उन सब वीडियोस को देखने के लिए ज़रूर मेरे चैनल को कर लीजिए जल्दी से सब्सक्राइब, और जितने लोगों ने भी कर लिया उनके लिए थैंक यू, और इसको वीडियो को आगे ज़रूर फॉरवर्ड कीजिए ताकि और लोगों की भी हेल्प हो पाए। तो मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो सभी आप लोगों के लिए फ्री हैं, आप उन्हें देखिए, आप उनका स्क्रीनशॉट लीजिए, आप उनको डाउनलोड कीजिए, जो भी आपको ठीक लगता है वो आप कर सकते हैं। और अगर आपको नोट्स चाहिए, मेरे हैंड राइटिंग नोट्स, आपको इजी नोट्स चाहिए, मेरी जो भी वीडियोज़ है उसके रिलेटेड नोट्स चाहिए आपको, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, जहां आपको pdf प्रोवाइड करा दी जाती है। pdf फ्रेंड्स पेड होती है, जिसके लिए आपको पंद्रह यानी कि फिफ्टीन रुपीज़ पे करने होते हैं, जिसमें फाइव टू सिक्स पेज होते हैं। तो उसमें आपको पाँच छः या सात टॉपिक के ऊपर बात होती है, वो उतने पेज की एक pdf होती है जिसके लिए आपको पंद्रह रुपीज़ पे करने होते हैं। तो आई थिंक मुझे नहीं लगता कि अच्छे नोट्स के लिए पंद्रह रुपये बहुत ज़्यादा हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं जो भी नोट्स आप लोगों के लिए बनाती हूँ बहुत दिल से बनाती हूँ, और आई होप आपको सभी नोट्स बहुत अच्छे लगते होंगे, पसंद आते होंगे, ईजी लगते होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो हमारी आज की वीडियो है पार्ट फोर, और इससे रिलेटेड जितने भी वीडियो हैं वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी हैं, उनको ज़रूर देख लीजिएगा। और आज ये डेफिनेशंस वाले जो वीडियोस हैं वो कंप्लीट हो जाएंगी। तो चार वीडियोस इसकी अपलोड हो चुकी हैं चैनल पर। और ये डेफिनेशंस की जो सीरीज़ चल रही थी वो इसलिए थी ताकि आप लोग जब डीएसएसबी का या कोई भी सोशोलॉजी से रिलेटेड कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आप लोगों को वहाँ पे कथन लिखे हुए मिलते हैं कि ये किसने कहा है या किसके अनुसार है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाती है। और मैंने बहुत ही कोशिश की है पूरी सोशोलॉजी सिलेबस को इन डेफिनेशंस के अंदर इंक्लूड करने के लिए, जो डेफिनेशंस मुझे इंपॉर्टेंट लगी या अच्छी लगी वो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारी फर्स्ट वीडियो है आज की वीडियो की, हार्टन एवं हॉट के अनुसार दूसरों की क्रियाओं को नियंत्रित करने की क्षमता को ही शक्ति कहते हैं। पिफनर एवं शेरवुड के शब्दों में शक्ति आदेश देने की क्षमता है, यानी कि आपने देखा होगा पावर किसी के हैंड में आ जाती है तो वो अपने आप को ज़्यादा बड़ा समझने लगता है, पावरफुल समझने लगता है, फिर वो लोगों को ऑर्डर देने लगता है। हॉवल के अनुसार धर्म अलौकिक शक्ति में विश्वास पर आधारित है, जिसमें आत्मवाद और मानववाद दोनों सम्मिलित होते हैं। हॉवल के अनुसार ये धर्म चैप्टर से है। प्रोफेसर डेविस लिखते हैं, विज्ञान संस्कृति का वह भाग है जो प्रकृति के व्यवस्थित ज्ञान का प्रतिनिधित्व करता है। विज्ञान संस्कृति का वह भाग है जो प्रकृति के व्यवस्थित ज्ञान का प्रतिनिधित्व करता है। एंड नेक्स्ट है हमारी मैकाइवर लिखते हैं, समाज परिवर्तनशील एवं गत्यात्मक है। ये सामाजिक परिवर्तन सिद्धांत से चैप्टर से है। समाज परिवर्तनशील एवं गत्यात्मक है, मतलब परिवर्तनशील भी होता रहता है और गतिशील भी होता रहता है। मजूमदार एवं मदान ने भी, जो मजूमदार एवं मदान ने लिखा है कि जो लोगों, मजूमदार एवं मदान ने भी लोगों के जीने के ढंग को ही संस्कृति माना है। ठीक है, उन्होंने बोला है जो जैसे भी लोग रहते हैं ना वो उनकी संस्कृति है। ठीक है, आर्गवन एवं निमकाफ ने भी उद्विकास को एक निश्चित दिशा में होने वाला परिवर्तन माना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बहुत अच्छे से क्लियर करना चाहती हूँ कि बहुत लोग कहते हैं कि मैम हम बीए का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या एमए का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और आप प्राइवेट बीए या एमए कर रहे हैं, आप लोगों को नहीं पता है कैसे एग्ज़ाम देना है। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊंगी, जब भी आप क्वेश्चंस लिखें तो उसमें कोशिश कीजिए कि आप अपने अकॉर्डिंग भी, यानी कि मेरे अनुसार ऐसी कोई डेफिनेशन अवश्य डालें, ज़रूर डालें, जिससे जब एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करता है तो उसको लगता है कि आपने वाकई में पढ़ाई की है, इसलिए आप अपने फीलिंग्स शेयर कर रहे हैं, अपने क्वेश्चन जो आपने पढ़े हैं वो आप उनको बहुत अच्छे से जानते हैं। तो मैं भी ये चीज़ करती थी और मेरे सोशोलॉजी में काफ़ी अच्छे नंबर आ जाते थे। सोशोलॉजी में नहीं, बाकी और भी सब्जेक्ट्स में ये चीज़ आप अप्लाई कर सकते हैं। ये ट्रिक सभी लोगों के लिए है जो लोग भी बी ए एम ए कर रहे हैं या B S C M S C जो भी कर रहे हैं। आप कोई भी, आपको लगता है कि आप इस क्वेश्चन में अपने अकॉर्डिंग कोई डेफिनेशंस डाल सकते हैं तो उसमें आप अपने अकॉर्डिंग डेफिनेशंस ज़रूर डालिए। और हर एक क्वेश्चन में अगर आप लॉन्ग क्वेश्चन लिख रहे हैं तो उसमें कम से कम आप थ्री या फाइव डेफिनेशंस ज़रूर दीजिए और सबको अच्छे से हैंड राइटिंग में लिख के उसके बाद आप दीजिए, ताकि आपकी जो क्वेश्चंस हैं वो अच्छे लगें देखने में। तो इससे एक आपका जो एग्जामिनर कॉपी चेक करता है उसको अच्छा लगता है, उसको वाउपन नहीं आता है और अच्छे नंबर आपको मिल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट। आर्गवन एवं निमकाफ ने भी उद्विकास को एक निश्चित दिशा में होने वाला परिवर्तन माना है। लेस्टर वार्ड के अनुसार प्रगति वह है जो मानवीय सुख में वृद्धि करती है। प्रगति वह है जो, ये प्रगतिशील चैप्टर है, प्रगतिशील प्रगति वह है जो मानवीय सुख को मानवीय सुख प्रवृद्धि करती है। ऐसे नहीं, आपने देखा होगा ना, आपको किसी चीज़ में भी प्रगति मिली है, सक्सेस मिली है, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है, आपको लगता है आप कुछ अच्छा कर सकते हैं ना। तो अभी जितने लोगों का भी ugcnet क्लियर हो गया है उनके अंदर एक बहुत ही अच्छा वाला कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि चलो भाई हमारा ugcnet क्लियर हो गया, क्योंकि ugcnet क्लियर होना एक बहुत अच्छी अचीवमेंट होती है लाइफ में। तो कोई भी एग्ज़ाम क्लियर करने की बहुत अच्छी अचीवमेंट होती है। नेक्स्ट है हमारा प्रोफेसर ग्रीन ने लिखा है, प्रमाणों या तत्वों का निष्पक्ष रूप से परीक्षण करने की इच्छा और योग्यता को ही वस्तुनिष्ठता कहते हैं। ये वस्तुनिष्ठ चैप्टर से है। और प्रोफेसर ग्रीन ने लिखा है कि प्रमाणों या तत्वों का निष्पक्ष रूप से परीक्षण करने की इच्छा और योग्यता ही वस्तुनिष्ठता है। नेक्स्ट है हमारा थॉमस और जेननिकी ने लिखा है कि तथ्य स्वयं में एक भाववाचक शब्द है, है ना, होता है ना तथ्य हुआ कि क्या मैटर है, तथ्य क्या है इस चीज़ का, तो तथ्य स्वयं में एक भाववाचक शब्द है। फिफ्टी सिक्स इसका डेफिनेशन है फेयर चाइल्ड। तत्व एक ऐसी घटना है जिसके अवलोकन तथा अनुमाप के विषय में सभी के बीच बहुत अधिक सहमति पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, देखिए मैं बहुत ही क्लोजली आपको दिखा रही हूँ ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकें, इसको आप अच्छे से रीड कर सकें। फिफ्टी सेवन है गुडेवा हॉट के अनुसार, गुडेवा हार्ट के अनुसार तथ्य एक ऐसा अनुभव सिद्ध, अनुभव सिद्ध अवलोकन है जिसकी सत्यता की परीक्षा की जा सके। ठीक है, अवलोकन यानी कि किसी चीज़ को ऑब्जर्व करना, किसी चीज़ को पूरी तरह से जांच पड़ताल करना। गुडेवा हार्ट के अनुसार प्रकल्पना, ये प्रकल्पना यानी कि अनुसंधान चैप्टर से है, प्रकल्पना अनुसंधान और सिद्धांत के बीच एक आवश्यक कड़ी है जो ज्ञान वृद्धि की खोज में सहायक होती है। आप कोई भी चीज़ को, अम, खोजबीन करने जाते हैं या कोई भी चीज़ आप सर्च करने जाते हैं तो आपकी इमेजिनेशन होनी चाहिए उस चीज़ के लिए कि वो चीज़ कैसी होगी। आप कहीं भी एक अनजान जगह जाते हैं तो आपके माइंड में एक इमेजिनेशन, इमेजिनेशन या जो भी इमेज उसकी चलती रहती है ना, आप उसको इमेजिन करते रहते हैं कि भाई ये चीज़ ऐसी होगी, तो वही चीज़ है प्रकल्पना। पीवी यंग के अनुसार एक कार्यवाहक विचार जो उपयोगी खोज का आधार बनता है कार्यवाहक प्रकल्पना माना जाता है। ठीक है, एक कार्यवाहक विचार जो उपयोगी खोज का आधार बनता है कार्यवाहक प्रकल्पना माना जाता है। बोगार्डस के अनुसार प्रकल्पना, आ, एक प्रस्थापना यानी कि प्रपोजिशन है जिसका परीक्षण किया जाना है। ठीक है, प्रकल्पना एक प्रस्थापना है जिसका परीक्षण किया जाना है। एंड हमारा नेक्स्ट और लास्ट डेफिनेशन है पीटर एच मन के अनुसार प्रकल्पना का काम, प्रकल्पना एक काम चलाऊ अनुसंधान है। यानी कि जब भी आप कोई रिसर्च करने जाते हैं या आप कोई भी ऐसी चीज़ या कोई भी प्रैक्टिकल करने जाते हैं तो आपके माइंड में एक प्रकल्पना चल रही होती है जो आपके काम चलाऊ होती है, मतलब आप उसके अकॉर्डिंग पूरी रिसर्च कर सकते हैं। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे कहने की बात कही गई है।
तो फ्रेंड्स ये थे कुछ डेफिनेशंस। आई होप आपको ये सभी चीज़ वीडियोस अच्छे लगे होंगे, पसंद आए होंगे। अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आई हैं तो please please like share comment ज़रूर कीजिएगा और सभी डेफिनेशंस को आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको पूरा ऐसे भी करके दिखा देती हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को नेक्स्ट वीडियोस के देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो और मेरे चैनल पर अब मैंने कम से कम 200 वीडियोस अपलोड कर दी हैं सोशोलॉजी से रिलेटेड। तो अब फ्रेंड्स आप लोगों के लिए बहुत आ, सारी वीडियोस हैं मेरे चैनल पर, आप देख सकते हैं और उनसे अपना पढ़ाई कर सकते हैं और घर बैठे आप अपनी सोशोलॉजी को और अच्छा कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.